दिलो दिमाग में घुमरते हुए सवालों के जवाब तुम्हें देने ही होंगे देवा, कौन से सवाल और कैसे जवाब इस बात का जवाब, कि चिता पर पड़े अजगर के मुर्दा जिसम के साथ तुमने बत सुरू की, क्यों की देवा और फिर बादर के हाथों तुमने अजगर की लाश को चुनारगर भेज़ कर उसे खत्रे के आग में क्यों धखेला देवा, तुम अपने तैश में मेरे साथ काम करने की शर्टों को तोड़ रहे हो और जुआला, तुम अपने सारे बादर साथियों की जिन्दगी दाउं पर लगा रहे हो लेकिन देवा, तुम अपने शर्टे भूल रहे हो हमारी पहली शर्ट जी, कि तुम मुझसे कोई सवाल नहीं करोगे सवाल नहीं पूछूंगा तो क्या ये मैंने तुम से कभी पूचा, कि तुम ने शर्टनाक और शर्मनाक मौत ली, क्या ये मैंने तुम से कभी पूचा है, कि अजगर की चिता को तुम ने आग क्यों नहीं लगने दी कोई सवाल ना करने की शर्ट मुझे अच्छी तरह से याद है जवाला, हाँ जवाला, लेकिन अब मेरे भीरज और पूच का बान तूट चुका है देवा, शर्ट तोड़कर तुम जवाला की दुश्मनी खरीद रहे हो अगर ये दुश्मनी है तो दुश्मनी ही सही, लेकिन आज मैं ये सवाल पूच कर ही रहूँगा क्याज गर के साथ तुमारे अदावत और दुश्मनी इतनी संगीन क्यों है देवा, ये जवाला का निजी मामला है निजी मामला? कैसा निजी मामला? अगर इंसे तुमारी सीधी दुश्मनी है, तो तुमें खत्रा उठाने की क्या ज़रूद है जब देवा मौजूद है? नहीं देवा, इसे तुम नहीं समझ सकते है इस दुश्मनी की गहराई को सिर्फ जवाला समझ सकती है सिर्फ ज्वाला और इस दुष्टमनी को अंजाम भी ज्वाला देगी अपने तरीके से अगर तुम्हें मेरा साथ देना है देवा तो आइंदा कोई सवाल नहीं करोगे ठीक है देवा तुम्हारा साथ भी देगा और कोई सवाल भी नहीं पूछेगा लेकिन अगर चुनार गड़ में बादल पर कोई आच आ गई दो तो तो क्या देवा तो आइंदा देवा तुम्हारा साथ नहीं देगा देवा बादल एक काविल आयार है चुनार गड़ में अपनी काविय की ढाल से वो हर आच का मुकाबला कर सकता है लेकिन तुम्हें एक बाद भूल रही हो ज्वाला चुनार गड़ में काविल आयारों की कमी नहीं और फिर वो खुराफाती कुरूर सिंग भी दुआ मौजू है जो बादल को अपनी साज़िशों के जाल में थासा सकता है तो जिए परदाम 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 दर्वाज़े खुलो लेकिन हिम्मद सिंग का होक मैं यह दौर किसी के लिए ना खुला जाए बेवकूफ तुम जान तो किसे बात कर रहा हो बैकुरूर सिंगों खुलो दर्वाज़ा मुस्ताकिक लिवाफी चाहता हूं लेकिन हम हिम्मद सिंग जी के आग्या को लंगा नहीं कर सकते बेवकूफ किसे भी हिम्मद सिंग भास इतने हिम्मद नहीं कि कुरूर सिंगों किसे निया में बात सकाए खुलो दर्वाज़ा थेक है मैं आपकी जिम्मदारी पर दर्वाज़े खुल देता हूं है अच्छा किया अच्छा किया क्यों यह मुझे इसी वाक फारण हेवत से मिलना है कि आपके में कि हमें है कि जाए हम ना परक्राण करोडार शिर्ट मधराए कि आप कि है कि एब गया कि शौकरे वाली क्या बात है लिक्श्प अभी तो आप इस दौरस अंदर गये थे क्या मैं अंदर किया था अभे वो मैं नहीं था तो कि वो काम था वो दुश्मन अयार होगा लेकिन वो आप के शक्ल में अभे अयार किसी की भी शक्ल इक्तियार कर सकता है तो दुश्मन अयार मेरी शक्ल का फाइदा उठा गया तुम फॉरन जाओ इस वक्त सुरिया का महल में ना होना मुझे बेहर खल रहा है तुम्हें अपने मतलब की सबी बातों के जानकारी तो बहुत पहले रहती है ताज़ूग है तुम्हें महल के इतने बड़े अदेदार के बारे में कोई खुबर नहीं और तुम्हें तो हमसे पहले ये मालूम होना चाहिए कि सुर्या शनी के तलाश में गया हुआ है ने ने मुझे लगा कि शायद वो आपस लोट आया होगा अगर वो लोट आया होता तो महल में मौझूद दुश्मन अब तक हमारे काबू में होता हो पुआ हो और अव् सुर्या के भेश में इस महल से बिना रोक टोक के निखल जाओ उरब सुर्या पर नांगा? पर नांगा? सूर्याजि सूर्याजी सूर्या कि तुम कर लोटे आज ही लोटा है मैं तुम्हें महल में मचे इस उपद्रों की पूरी जानकारी देना चाहता हूं यहां की आलाद के बारे में पन्ना मैं अभी पंडित जी से मिलके आ रहा हूं और इस संधर में मुझे पूरी जानकारी मिल चुकी है तो इस संकट पर यही मुनासिब होगा कि मैं इसे अपने तक ही सीमित रखूँ और हाँ पन्ना मुझे तुम से अपनी योजना के मुतालिक कुछ जरूरी जानकारी देनी है मुझे भी कुछ की ज्रूरी काम जिप्रने है मैं तुम्हारा मुख्ध दोर पर इंतिजार करें है जिसके लिए तुमस्त रांत्ते हैं पन्ना पंडिय ने मुझे बताए कि महल से निकलने का एक मेफूस पोषिवारास्ता है कि इसकी जानखरी सिर्स तुमपरें पहुछ है पुसी रास्ते के बारे में मुझे बद्रिनाद जी ने बताया था और शायद सी रास्ते के जरीए उस बेहरूपया सूरिया ने शनी को फ में उस पोशीदा रास्ते के बारे में बताता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इस राज को तुम अप्रे तक सिमित रखोगे। आउ मेरे साथ। मेरे काम्याबी अब इस रास पराधारी थे। और उम्मीद करता हूँ कि इस राज को तुम अप्रे तक सिमित रखोगे। आओ मेरे साथ। मेरे कामियादी अब इस राज परादा रहे है। सुर्या, यह रहा वो पुशीद रास्ता। और इसे खुलने की तर्कीत? इसके खुलने की तर्कीत? यह रहा वो रास्ता। पन्ना, इस सुर्ण के जरीए दुश्मन महल के किस छोर तक पहुंसकता है। महल की उत्री सरहत के बाहर। अब इस सुर्ण के जिम्मेदारी मेरी है। ठीक है सुर्या, तुम यह जिम्मेदारी समभालो। महल के मुखे द्वार पर राम नरायन मेरा इंज़ार कर रहा होगा। मैं वहाँ चलता हूँ। तुम के सुर्ण ही नहीं। मेरी आजादी का पर्चम है। क्थम जौता का थार खाथ हुआ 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 है। तुम के सुर्ण मेरा राम के सुर्ण... झाले प्रणी पोग माँ अगाव अजी उढ़े से बाले से पाले से वाले से दाले सांवाने अजी तक, प्रणी खाले से पाले से अप्राम। कि युके दो कि में चूज कार में में कर दो कर दो कर दो कर दो ओो कर दो करography का दो कर दो हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है कर दो कि अर्फ कर दो कि अंगे लग अग्या मुम्किन है यह मैं बताऊंगा सूरिया का रास्ताव को बारुपिया नहीं रोक सकता महरूपया कौन है ये तद्काल जाहिर हो जाएगा इस सलवार की जोर से करें आप दो जाएगा कि अजया है कि अजया कि तुमने क्या समझादा कि सूरिया की शक्ले त्यार करके तुमेलते फरार हो जाओगे कौन फरार होना चाहता इसका फैसला भी हो जाएगा तज्यूप की बात है हिम्मत सिंग हमारी सक्ष सुरक्षा प्रवंद के बावजूद भी दुश्वन अभी तक हमारे हाथ भी नहीं आया महल का कोना कोना से इलबंध है फिर भी यह यार चक्मा दे रहा है क्यालो पंडिजी बोलो हमार सिंग वैसे तुम्हाएं चेहरे से साहिर है कि दुश्मन अभी तक तुम्हारे कबजे में नहीं आया उसकी वज़े है बंडिजी वज़े जो भी हो बरकत खान पंडिजी अपने अयारी के करतब के वज़े से वो बार बार भेज बदल लेता है हिमा सिंग बरकत खान आदेश बंडिजी एक बार ध्यान में रखना ना महाराथ के शिकार से लाटना से पहले पहले हमें उस दुश्मन अभी आसा यह पर बंडिजी जी बंडिजी ही जी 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 हुआ है प्रुन्ट प्रुन्ट झाल झाल जाल झाल पूरी तरह से मेरे कब्से में हो ये शर्टिया सूरिया की शकल में बातल ही है तब ही तो असली सूरिया से इतनी जातना दे रहा है सुनो, तुम अपने राज और अपनी पहचान मेरे हवाले करो सूरिया, यह ऐसा नहीं बोलेगा इसके तकलीप है और बढ़ानी होंगी बलू, याक्तना चक्रो को सक्रिय करो बताओ तुमारा सरगना को है मैंनी जंता बताओ तुम्हारे सरगना का पता क्या है मैंनी जंता बताओ तुम्हें चुनालगड किसने बेजा और तुम्हारा यानिका मकुत क्या है में कुछ नहीं जानता है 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 बताओ अपनी सरगना का नाम मैंनी जानता बताओ तुम्हारी ये वफादारी टूट के रहेगी है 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 बादल तो याद तुम्हार के बहुत बड़े दुश्यक्त में पस्किया है कि तुरे आजके तुम्हार कि अधिली आरे है कि तुम्हार के वार से टौ्ट के भी ता ड़ी आरेक है इसका चेरा तो पत्रीला हो रहा है हाँ लेकिन सुरिया क्या हो रहा है बस देखते जाओ लेकिन सुरिया इस स्थिती में तो ये कोई भी राज बताने के काबिल नहीं रहेगा ये बोलेगा